जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, हर वर्ष पितृपक्ष समाप्त होने के ठीक बाद शारदीय नवरात्रि की शुरुआत हो जाती है, लेकिन इस बार एक माह का इंतज़ार करना पड़ा है। एक माह के इंतज़ार के बाद शारदीय नवरात्रि की शुरुआत 17 अक्टूबर से हो रही है। ये नवरात्रि 17 अक्टूबर से 25 नवंबर 17 अक्टूबर से 25 अक्टूबर तक चलने वाली है। माँ दुर्गा की आराधना के लिए, माँ दुर्गा के आशीर्वाद के पाने के लिए ये जो नवरात्रि के नौ दिन होते हैं सर्वश्रेष्ठ माने जाते हैं। माना जाता है कि इन नौ दिनों में माँ दुर्गा पृथ्वी पर वास करती हैं। अपनी ऊर्जा से, अपनी औरा से सभी अपने भक्तों को के दुख हर लेती हैं। दोस्तों, इस बार जो नवरात्रि हैं, बेहद खास योग इस नवरात्रि में बन रहे हैं और इन नवरात्रियों के जो खास योग हैं वो कन्या राशि के लोगों के लिए उनके कैसे उनकी मनोकामनाओं को पूरा करा सकते हैं, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे। कन्या राशि के लोगों के लिए इस नवरात्रियों में कौन से वो कार्य होंगे, कौन सा वो उपाय होगा, किस ग्रंथ की किस चीज़ का पाठ आपको करना चाहिए जो इन नवरात्रियों का पूरा फल आपको दे सके, क्योंकि माँ दुर्गा अपने हर भक्त की सुनती हैं और ऐसे में जब शुभ योग बनते हैं उस दौरान पूजा पाठ की जाती है, उस दौरान कुछ उपाय किए जाते हैं तो आपकी इच्छाएं पूरी होती हैं। पुत्र की कामना, संतान की कामना, व्यापार चलाना, नौकरी नहीं है नौकर नौकरी की कामना, विवाह की कामना, यानी जिस कामना को लेकर आप इन कार्यों को करेंगे वो कामनाएं आपकी पूरी होंगी। तो आगे बढ़ने से पहले आपसे छोटा सा निवेदन है, अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। दोस्तों, नवरात्रि माँ दुर्गा को प्रसन्न करने के लिए सबसे खास दिन होते हैं। पूरे देश में प्रेम, करुणा, ममता, वात्सल्य, सृजन और पालन, इन सब का अवतरण माँ देवी करती हैं। भाव व्यक्ति को प्रकट करता है ये नवरात्रि का पर्व। नवरात्रि के पर्व में माँ का जो वाहन होता है वो बहुत अहमियत रखता है। वैसे तो दुर्गा माँ का वाहन शेर है, लेकिन जब इन नवरात्रियों में माँ दुर्गा का जिस दिन का आवाहन होता है उसी दिन के हिसाब से उनके वाहन का तय होता है। इस बार माँ दुर्गा अश्वों पर बैठकर आएंगी, यानी कि घोड़े पर बैठकर आएंगी। घोड़ा जो होता है ये युद्ध का कारक माना जाता है, तो बहुत अच्छा संकेत तो ये नहीं है, क्योंकि ये युद्ध का कारक है। देश विदेश, अपने पड़ोसी देशों से युद्ध, महामारी, क्रोध, इन सभी चीज़ों को ये दिखाता है।
लेकिन माँ दुर्गा तो सबके दुखों का नाश करने वाली हैं, तो इस दिनों इन दिनों में आपके लिए बहुत अच्छे योग बनेंगे। उन योगों के बारे में पहले हम जानते हैं कि जो योग बनने वाले हैं वो कौन से हैं। तो एक तो इस बार जो शारदीय नवरात्रि है वो आठ दिन के होंगे। अष्टमी और नवमी दोनों ही एक दिन होने वाली है। इस नवरात्रि में 17 अक्टूबर से 19 अक्टूबर के बीच में चार सर्वार्थ सिद्धि योग बन रहे हैं। इसके अलावा 18 से 24 अक्टूबर के बीच में सिद्धि महायोग बन रहा है। इस अमृत सिद्धि योग भी बन रहा है। 18 अक्टूबर को प्रीति योग बनेगा, 19 अक्टूबर को आयुष्मान योग बनेगा और 20 अक्टूबर को सौभाग्य योग बनेगा। जब ऐसे सुंदर योग बनते हैं तो ये दिन बहुत अच्छे हो जाते हैं। और वैसे भी नवदुर्गा तो ये नवज्योति के जो स्वरूप हैं, जो नवदुर्गा के स्वरूप हैं, उनको समर्पित हैं, तो ये नौ दिन तो वैसे भी सिद्ध प्राप्त करने के लिए, मनोकामनाओं को पूरे करने के लिए बहुत शुभ माने जाते हैं। ऐसों में इन योग का होना आपके लिए बेहद लाभकारी रहेगा। आपकी जो कामना है, जो आप पाना चाहते हैं, उसका संकल्प लें मन में। तो आपकी जो भी कामना हो उसका संकल्प मन में लेकर आपको इन व्रतों की शुरुआत करनी है। इन व्रत का जो शुरुआत करनी है ये आपको घट स्थापना के साथ करनी है, क्योंकि घट स्थापना के दिन भी विशेष संयोग बना है और इस दिन माँ शैलपुत्री की पूजा अर्चना भी की जाती है। तो इस पर आप अभिजीत मुहूर्त जो इस दिन का जो सुबह का होगा वो ग्यारह बजकर चवालीस मिनट से बारह बजकर उनतीस मिनट तक रहेगा, जो घट स्थापना पहले दिन होती है। तो मन में संकल्प लें और संकल्प लेने के साथ विधि विधान से इन कार्यों को करें और जो एक पाठ है वो पाठ आपको करना है। ब्रह्म मुहूर्त में उठें, स्नान करें, घर के किसी पवित्र स्थान पर एक साफ मिट्टी से वेदी बनाएं या आप बनी बनाई भी ला सकते हैं और उसमें जौ और गेहूं दोनों को मिलाकर आपको उगाना है। इस वेदी के समीप ही पवित्र स्थान पर आपको पृथ्वी का पूजन करके वहाँ एक कलश स्थापित करना है। मिट्टी का कर सकते हैं, जो आपके पास उपलब्ध है उसको आप कर सकते हैं। इसके बाद उस कलश में आम के हरे पत्ते, दुर्वा, पंचामृत डालकर और उसके मुंह पर, लोटे के मुंह पर आपको मौली जो सूत्र होता है, जो कलावा होता है, उसको बांध देना है। कलश स्थापना करने के बाद सर्वप्रथम गणेश जी की पूजा करें और फिर वहाँ माँ दुर्गा का चित्र, माँ दुर्गा की मूर्ति किसी भी धातु की बनी हो, चाहे मिट्टी की बनी हो, वो आप विराजमान करें। उसके बाद अक्षत, पुष्प, धूप, दीप, नैवेद्य, पुष्प सभी चीज़ों से उनकी पूजा अर्चना करें। और पूजा अर्चना करने के बाद आपको जो पाठ शुरू करना है कन्या राशि के लोगों को, वो जो पाठ है वो है गायत्री मंत्र का जप। इस नव दुर्गा के नौ दिन आप गायत्री मंत्र का जप करें।
जब आप ये सभी कार्य करते हैं, पूजा पाठ करते हैं, माँ दुर्गा की पूजा करते हैं, वहीं बैठकर आपको गायत्री मंत्र का जप करना है और उसके बाद आपको दुर्गा स्तुति करनी है। दुर्गा स्तुति करें, उसके बाद दुर्गा जी की आरती करें, प्रसाद को वितरित करें। इन सभी कार्यों को आपको पूरे आठ दिन तक करना है। अगर आप इस मंत्र का जप करते हैं और दुर्गा स्तुति करते हैं, दुर्गा जी की आरती करते हैं, तो निश्चित रूप से वो आपकी सभी मनोकामनाओं को पूरी होंगी। एक तो देखिए, जो गायत्री मंत्र होता है वो बहुत बड़ा, बहुत पावरफुल वो मंत्र होता है। एक गायत्री मंत्र में इतनी ताकत होती है कि अगर आप उसको नियमित रूप से जपें तो वो आपकी बहुत सी परेशानियों को हल कर सकता है। और जब इस मंत्र का जो जप है वो नवरात्रि के ऐसे दिनों में किया जाएगा, नव दुर्गा के नौ दिनों में किया जाएगा, शुभ योगों के बीच में किया जाएगा, तो वो अधिक फल देने वाला साबित होता है। इसीलिए आपको ये कार्य जरूर करना है। नवरात्रि जिस दिन जब खत्म होंगे, नवमी के पूजन के बाद आपको कन्याओं को भोजन भी कराना है। कन्याओं को भोजन कराएं और उन्हें कुछ दान दक्षिणा देकर, कोई गिफ्ट देकर, कोई दान दक्षिणा जरूर दें, उन्हें देकर आप उनको विदा करें। कुछ चीज़ें हैं जो इनका आपको ध्यान रखना है। जब ये नवरात्रि का आप व्रत रखेंगे तो आप ब्रह्मचर्य व्रत का व्रत का पालन करें, फलाहार रहें, माता को नींबू, अनार, मौसमी, कटहल का भोग बिल्कुल ना लगाएं, अन्न का भी भोग ना लगाएं और क्षमा, दया, उदारता का भाव अपने अंदर रखें। क्रोध, मोह, लोभ, इन सभी चीज़ों को त्याग कर आपको माँ की पूजा अर्चना करनी होगी। देखिए, ये जो नौ दिन होते हैं इनमें दान पुण्य बहुत किया जाता है, तो आप अपनी सहूलियत के हिसाब से जो आप कर सकते हैं उस हिसाब से दान पुण्य भी करें। गरीबों की सेवा, गरीबों को दवाई, गरीबों को खाना, गरीबों को वस्त्र, जो दान के लायक हैं उनके लिए आप दान करें। कहते हैं इन नव दुर्गा के नौ दिनों में जो व्यक्ति जितना दान करता है उसका सौ गुना माँ दुर्गा उनको वापस लौटाती है। तो इन सभी नियमों का पालन यदि आप करेंगे, निश्चित रूप से आपकी कामनाएं ज़रूर पूरी होंगी, जिस भी कामना के लिए आप ये इन कार्यों को करेंगे। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और शेयर करें ताकि ज़्यादा लोगों तक ये पहुंच सके। धन्यवाद।